Hello students, so last video में refractive index कंप्लीट करने के बाद इस वीडियो में हम देखते हैं उस पर बेस्ड कुछ numerical problems. तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ है, value of absolute refractive index of three given media A B C, तीन मीडियम है और उसका refractive index हमें दे रखा है। ये 1.25 ये ए का refractive index है, 1.30 ये बी का refractive index है और 1.35 ये सी का refractive index है। ठीक है, refractive index हमें दे रखा है और एब्सोल्यूट refractive index है ये बोला गया। अब क्वेश्चन क्या है, which medium which medium is optically denser out of these, मतलब ये आपको बताना है कि मैक्सिमम डेंसिटी किसकी होगी और refractive index के बेसिस पर। सेकंड बोला गया है in which of the following three media speed of light will be maximum, मतलब कहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट मैक्सिमम होगी ये बताना है। और थर्ड में बोला गया है which in which medium light will bend maximum. ठीक है, तो अगर आपने लास्ट वीडियो देखी है तो मैंने आपको तीनों का एक डायरेक्ट फॉर्मूला बताया था कि refractive index अगर आपको पता हो, ठीक है, refractive index डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बेंडिंग ऑफ लाइट के, मतलब refractive index जितना ज़्यादा होगा बेंडिंग उतनी ज़्यादा होगी। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, डेंसिटी के। refractive index डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है डेंसिटी के, मतलब किसी भी मीडियम की डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी वहाँ पर बेंडिंग उतनी ज़्यादा होगी और वहाँ पर refractive index भी उसका उतना ही ज़्यादा होगा। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता था स्पीड ऑफ लाइट के, स्पीड ऑफ लाइट। ठीक है, जितनी ज़्यादा डेंसिटी होगी या refractive index जितना ज़्यादा होगा वहाँ पर स्पीड ऑफ लाइट उतनी ही कम होगी। ठीक है, तो अब आप बता सकते हैं इस तरीके से, इस फॉर्मूले को यूज़ करते हुए, इस कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हुए आप सारे आंसर दे सकते हैं। देखिए फर्स्ट वाला क्या होगा, यहाँ पर देखते हैं सॉल्यूशन। ठीक है, तो which medium, in which medium optically density सबसे ज़्यादा होगी, तो देखिए डेंसिटी सबसे ज़्यादा किसकी होगी ये पता चलेगा refractive index किसका ज़्यादा है, तो 1.35। ठीक है, तो यहाँ पे पहले का आंसर क्या हो जाएगा, सी। उसके बाद सेकंड देखिए क्या है, in which of the three media speed of light will be maximum. अब मैक्सिमम बताना है तो मैक्सिमम के लिए हमें देखना पड़ेगा refractive index किसका कम है, मिनिमम है। ठीक है, तो देखिए 1.25 इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए। ठीक है, जिसका refractive index कितना है 1.25। चाहो तो आप refractive index की वैल्यू लिख लो 1.35 और इसकी क्या है 1.25। ठीक है, 1.25। उसके बाद थर्ड, थर्ड में क्या बोला गया है, हमें बताना है बेंडिंग किसमें ज़्यादा होगी, तो बेंडिंग के लिए भी सेम हो जाएगा। ठीक है, सी हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर refractive index की वैल्यू सबसे ज़्यादा है। ठीक है, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या बोला गया है, light enters from air to glass. Air to glass बोला है, मतलब ये एब्सोल्यूट refractive index की बात हो रही है, ठीक है। Air to glass having refractive index 1.50, यहाँ पर कहीं नहीं बोला गया है कि कैसा कैसा refractive index है। आपको समझना है कि एयर से ग्लास में जा रही है, मतलब ये जो आपको refractive index की वैल्यू दे रखी है वो कैसी है, एब्सोल्यूट है। What is the speed of light in glass, आपको बताना है कि ग्लास में स्पीड ऑफ लाइट कितना होगा अगर स्पीड ऑफ लाइट एयर का हमें दे रखा है, ठीक है। मतलब हमें क्या क्या गिवन है, देखिए यहाँ पर हम सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन है। हमें यहाँ पर ए एन जी पता है, ठीक है, ए एन जी मतलब refractive index of glass with respect to air, या इसे एब्सोल्यूट refractive index भी बोल सकते हैं। क्या दे रखा है, ये हमें 1.50 दे रखा है, ठीक है। तो हम अगर इसे निकालना होता है तो कैसे निकालते हैं, हम ऐसे लिखते हैं, जैसे देखिए ये ए एन जी, ठीक है, ए एन जी हम कैसे लिखते हैं, equal to speed of light in air, ठीक है, मतलब यहाँ पर लिख सकते हैं हम सी अपॉन वी। तो वी क्या है, वी है speed of light in glass, मतलब speed of light in air divide by speed of light in glass. तो हमें ये दे रखा है 1.50, हमें सी की वैल्यू भी दे रखी है, सी इक्वल टू क्या होता है, three into ten to power eight metre per second. नहीं भी पता होता है तो भी हम जानते हैं, मतलब नहीं गिवन होता है क्वेश्चन में तो भी हम ये वैल्यू जानते हैं। 1.50 इक्वल टू सी की वैल्यू में पता है three into ten to power eight, ठीक है, डिवाइड बाय वी जी, मतलब velocity of light in glass. तो हमें velocity of light in glass equal to क्या हो जाएगा, ये यहाँ जाएगा यहाँ जाएगा, तो three into ten to the power eight divide by one point five, देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, ये टू आंसर आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से जो velocity of light in glass कितना निकल के आएगा, two into ten to the power eight metre per second, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। देखते हैं question number third. Question number third में क्या बोला गया है, the refractive index of water is four upon three and for glass it is three upon two, ठीक है, and for glass it is three. ये three upon two, four upon three, ये हमें refractive index की वैल्यू दे रखी है, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एयर। तो ये बात क्लियर हो गई कि ये हमें एब्सोल्यूट refractive index की वैल्यू दे रखी है, ठीक है। अब क्या पूछा गया, what is the refractive index of glass with respect to water, ठीक है, हमें ग्लास का refractive index बताना है विद रिस्पेक्ट टू वाटर, मतलब यहाँ पर रिलेटिव refractive index पूछा गया है। तो देखिए क्या क्या गिवन है, पहले ये लिख लेते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, हमें क्या क्या गिवन है, पहले हमें तो ए एन जी पता है, ठीक है, आ, पहले ए एन डब्ल्यू लिख लेते हैं क्योंकि वही पता है पहले, ए एन डब्ल्यू, ठीक है, absolute refractive index of water, ये दे रखा है फोर अपॉन थ्री। और इसके अलावा क्या पता है हमें, हमें ए एन जी भी पता है, ए एन जी कितना है, ए एन जी कितना पता है, ये थ्री अपॉन टू, ठीक है। हमें क्या पूछा गया है, हमें पूछा गया है, हमें पूछा गया है refractive index of what, glass with respect to water, ठीक है। लिखने का तरीका भी आपको याद रखना है, जिसका refractive index निकालना है उसको आप यहाँ लिखोगे, ठीक है, मतलब ये एन के बगल में और राइट में, और जो भी आपका जिसके रिस्पेक्ट में पूछा जाएगा, जैसे यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू वाटर, तो वाटर को आपको बगल में लिखना है, ठीक है, लेफ्ट साइड, या ये आपसे पूछा गया, ठीक है। तो आपने डायरेक्ट एक फॉर्मूला इसका पढ़ा हुआ है, अगर हमें किसी का भी refractive index पूछा गया हो किसी के भी रिस्पेक्ट में, तो आपको जिसकी बात बोली गई है उसको आपको पहले लिखना है, मतलब इसका आपको refractive index, absolute refractive index पहले लिख लेना है, और बाद में जिसके रिस्पेक्ट की बात बोली गई है, जिसके रिस्पेक्ट में पूछा गया है, उसको आपको नीचे लिख लेना है, उसके refractive index को आपको नीचे लिख लेना है, ठीक है। ये फॉर्मूला अगर आपको लर्न है तो आप ऐसे क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर डब्ल्यू एन जी निकालना है, W N G equal to क्या हो जाएगा, ए एन जी कितना दे रखा है, ए एन जी ये three upon two, three upon two, और ये कितना दे रखा है four upon three, A N G, sorry एक minute, A N G upon A N W होगा ना यहाँ पर, ए एन डब्ल्यू, ठीक है ना, हाँ, तो ए एन जी हमें थ्री अपॉन टू दे रखा है और A N W four upon three, ठीक है। तो ये इधर मल्टीप्लाई होगा, यहाँ मल्टीप्लाई होगा, ओवरऑल क्या हो जाएगा, three multiply by three divide by two multiply by four. तो देखिए N G W, W N G कितना आ गया, नाइन अपॉन एट, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो हम देखते हैं वैसा ही एक लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन बोला गया है the refractive index of flint glass is 1.65 and that of alcohol is 1.36 with respect to air. ये भी हमें एब्सोल्यूट refractive index दे रखे हैं, ठीक है, विथ रिस्पेक्ट टू एयर लिखा हुआ है। What is the refractive index of flint glass with respect to alcohol, ठीक है, मतलब यहाँ पे रिलेटिव refractive index हमसे पूछा गया। तो देखिए सॉल्यूशन देखिए इसका, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है जैसा अभी हमने किया। तो क्या दे रखा है, refractive index of flint glass, हम यहाँ पे ऐसे लिख लेते हैं एन, ठीक है, यहाँ पे हम फ्लिंट ग्लास लिख लेते हैं, फ्लिंट ग्लास, ठीक है, क्या पूरा सिर्फ ग्लास लिख लेते हैं, इतना बड़ा कौन लिखे, ग्लास, ठीक है। ये दे रखा है हमें, कितना दे रखा है, 1.65, और एन ऑफ मतलब refractive index of what, alcohol, alcohol ये कितना दे रखा है 1.36। हमें रिलेटिव बताना है, मतलब हमें यहाँ पे बताना है refractive index ऑफ किसका बताना है, what is the refractive index of glass, flint glass. तो यहाँ पे लिखते हैं ग्लास, जिसका बताना होता है उसको हमेशा इस तरफ, और जिसके रिस्पेक्ट में बताना होता है उसको हमेशा यहाँ पर एल्कोहल।
ठीक है, ऐसे तो लिखना है इक्वल टू। अब यहाँ पर refractive index की बात बोली गई तो उनके एब्सोल्यूट refractive index को हम एब्सोल्यूट refractive index को क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। अब किसको पहले लिखना है, तो जिसके, जिसकी बात करनी है आपको, जिसका निकालना है refractive index, उसको आपको ऊपर रखना है, उसके एब्सोल्यूट refractive index को ऊपर रखना है। तो ग्लास का refractive index आएगा ऊपर, तो क्या है ग्लास का refractive index 1.65, और जिसके रिस्पेक्ट में निकालना है उसको आपको डिनोमिनेटर में रखना है, तो क्या हो जाएगा 1.36। आप इसे डिवाइड करेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेट आपको मिलेगा, 1 से तो ज़्यादा मिलेगा, तो 1.22 के हाँ यही मिलेगा अप्रॉक्सीमेट आपको 1.22 आंसर मिल जाएगा। ठीक है, ये आपका आंसर है। तो इसी तरीके के refractive index के क्वेश्चन आपकी बुक में होंगे, आप चाहे तो वहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे आ, कैसे Refraction होता है, किसी जब लाइट किसी Rectanggular Glass Slab से पास होती है तो वहाँ पर Refraction कैसे होता है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में समझते हैं।